यूपी के साथ साथ पंजाम में भी मुख्यमंत्री की कद्दी के लिए शह और मात का खेल परवान पर है पूर्व के विनिट मंत्री नौजोज सिंग सिद्धू की सितारे यूँ तो पिछले पुने तो साल सही कर्दिश में चल रहे हैं मुख्यमंत्री केप्टेन अमरेंदर सिंग और सिद्धू का आपस में फ़सा पेच सुलजने की बजाए उलसता जा रहा है पिछले कुछ वक्त से सिद्धू दोबारा सक्री तो हुए पर सिद्धू वानी के तीर कॉंग्रेस के खिलाफ ही चल निकले अब सिद्धू ने नईया पार लगाने के लिए ट्रम कार्ट चल दिया है हालात इतने बिगट गए कि खुद कॉंग्रेस हाई कमान को दखल देने आगे आना पड़ा पंजाब कॉंग्रेस में कलेवाजी को सुलजाने के लिए सोन्य गांदी के आदेश पर तीन सदस्य कमिटी बनाई गई सिद्धू समित कई नेता कमिटी की मिटिंग में शामिल हो चुके हैं कैप्टेन आमरिंदर सिंग ने भी शुक्रवार को कमिटी के सामने अपनी बात रखी अब रूठों का भी दिल्ली दरबार में मानमनवल किया जा रहा है पंजाब कॉंग्रेस के बटे हुए दिल अब दिलवालों की दिल्ली में मिलाने की खोशिश की जा रही है दरसल विवात की चट 2015 के बेद्वी कांड पर सरकार के रुख और 2017 की चुनावी खोशनाओ को लागुन नहीं करना है लिहाजा मुख्यमंत्री कैप्टेन अमरिंदर सिंग के खिलाब पार्टी के ही आधे से ज़्यादा विधायक बागी रुख अख्तियार किये हुए है इन में सबसे मुखर पूर्व मंत्री नौजोत सिंग सिद्धू है वो पिछले कुछ हफ्ते से मुख्यमंत्री पर सोशल मीडिया के चरिये हमलावर बने हुए है बेहद्वी कांड और चुनावी घोशनाओ को लेकर सिद्धू अमरिंदर सिंग पर हमलावर है सियासी पंडितों का कहना है कि अमरिंदर सिंग और नौजोत सिंग सिद्धू के बीच की अदावत किसी से छिपी नहीं है सियम बनने का सपना पाले सिद्धू को जब काम्यावी नहीं मिले तो मुखर विरोध का रास्ता चुना लेकिन जिस तरह से निकाई चुनाव में काम्यावी मिली तो अमरिंदर सिंग के पास ये कहने का विकल्प था कि अगर पार्टी ये जनता में ऐसंतोष होता है तो जीत नहीं हासिल होती बहराल केंद्रियाला कमान इस नतीजे पर पहुंचा है कि अगर एसंतोष की लप्टों पर सुलह का पानी नहीं डाला गया तो कॉंग्रेस के लिए विधान सा वाचुनाव में जीत हासिल करना मुश्किल हो जाएगा सिद्धू के समर्थन में आदे विधायक हैं जबकि आप विधायकों को अपने पाले में करके अमरिंदर भी मजबूत होती जा रहे हैं लिहाजा इस मामले को सुलजाया नहीं गया तो मामला हाथ से निकल सकता है Bureau Report The Fact India